यहाँ पे हम एक Ninja को ड्रॉ करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे एक आउटलाइन बना लेते हैं माउथ के लिए, तो ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ डिज़ाइन हम करेंगे तो उस डिज़ाइन को डॉटेड लाइन को फॉलो करते हुए बना देते हैं। तो ये मैंने बारीकी से डॉटेड लाइन को फॉलो करते हुए अब यहाँ पे बनाएंगे आइज Ninja की। Ninja की आइज के लिए यहाँ पे हम एक छोटी सी शेप ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए बन चुकी है। उसके बाद में नीचे की जो शेप है Ninja की उसको बना लेते हैं। उसके बाद में इस शेप को भी कंप्लीट कर लेते हैं। हमारा Ninja बन के तैयार है। उसकी यहाँ पे तलवार को यहाँ पे दिखा देंगे। अब इसके अंदर हमको कलर फिलअप करना है तो कलर के लिए यहाँ पे मैं ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मेरी Drawing के अंदर फिलअप कर देता हूँ। पहले हम इसके कपड़ों के अंदर कलर को फिलअप कर देते हैं, उसके बाद में ऊपर की शेप में भी कलर को फिलअप कर देंगे। ये हमारा कलर फिलअप हो चुका है कंप्लीट यहाँ पे, और यहाँ पे ऊपर वाली शेप के अंदर भी फिलअप कर देते हैं। उसके बाद में हमें यहाँ पे इसकी जो तलवार है और इसके जो यहाँ पे गर्दन के पास में जो हमारी शेप है उसके अंदर कलर फिलअप करेंगे। तो चलिए हम यहाँ से एक दूसरा कलर सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे फिलअप कर देते हैं। तो हमारा कलर कंप्लीट रूप से फिलअप हो चुका है और हमारा Ninja बनके तैयार है। इसकी आंखों में हमने कलर नहीं फिलअप किया था तो वहाँ पे रह गया, वहाँ पे भी हम कलर फिलअप कर देते हैं।
Thanks for watching. Don't forget subscribe over channel.